हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope बहुत ही अच्छे होंगे। तो एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel E learning with PL पर। डिस्कस करते हैं आज का सेशन। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं किंगडम प्लांटी के डिवीजन के बारे में, मतलब जो पूरा किंगडम प्लांटी का क्लासिफिकेशन है ना, यानी कि जो किंगडम प्लांटी है उसको कितनी सब किंगडम्स में डिवाइड किया गया है, कितनी डिवीजन्स हैं, उसकी कितनी क्लासेस हैं, विद एग्जाम्पल्स हम हर एक पॉइंट को यहाँ कवर करने वाले हैं। तैयार करने का माध्यम सिर्फ इतना है कि आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू है इस क्लासिफिकेशन को लेकर वो एकदम क्लियर हो जाए। बहुत ही आसान सी भाषा में मैंने आज यहाँ सभी जो क्लासिफिकेशन के पॉइंट है उनको यहाँ इंक्लूड किया है। एक एक पॉइंट जो मैं बोल रही हूँ इसको प्लीज़ नोट कर लेना, क्योंकि ज़्यादा मैं थ्योरी के माध्यम से नहीं समझाऊंगी, लेकिन जो मैं बोल रही हूँ ना बस उसको अच्छे से नोट कर लेना, वो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। पेपर के मेथड के माध्यम से ही या सिलेबस के माध्यम से ही मैं हर एक पॉइंट को कवर करने की कोशिश की है मैंने, तो उस पॉइंट को ध्यान से सुन लेना आपने, ठीक है। सबसे पहले जो किंगडम प्लांटी है इसका आधार क्या है, इसको दो सब किंगडम्स में डिवाइड किया गया था। सबसे पहले आते हैं cryptogamae, दूसरा Phanerogamae. इसके दो ही सब किंगडम्स हैं, एक तो है cryptogamae और एक है Phanerogamae. cryptogamae क्या होते हैं भाई? cryptogamae वो होते हैं मतलब जिसके अंदर फ्लावरलेस और सीडलेस प्लांट आते हैं। मतलब इस ग्रुप में जो cryptogamae है इसमें सभी प्लांट्स वही होंगे जो ना ही तो फ्लावर देते हैं और ना ही ये सीड देते हैं। इनमें जो रिप्रोडक्शन होता है ना cryptogamae में, वो भी किसके माध्यम से होता है? स्पोर्स के माध्यम से होता है सिर्फ। ये बात आपने नोट कर लेनी है। cryptogamae में रिप्रोडक्शन कैसे होगा? स्पोर्स के माध्यम से होगा। ना ही तो इनमें फूल बनते हैं और ना ही इनमें बीज बनते हैं। यहाँ तक की बात क्लियर है? यहाँ तक की बात क्लियर तो अब हम पढ़ते हैं Phanerogamae के बारे में। Phanerogamae क्या होते हैं? बेसिकली Phanerogamae होते हैं मतलब जो विजिबल होते हैं, मतलब जो फ्लावरिंग प्लांट्स हैं और जो सीड प्लांट हैं वो Phanerogamae के अंदर आते हैं। मतलब इनके प्लांट्स जो होते हैं वो बीज भी देते हैं, फल भी बनाते हैं, ठीक है, फूल भी बनता है और बीज भी होते हैं, मतलब सीड प्लांट्स होते हैं। एक अनदर टर्म कही गई है इसको स्पर्मेटोफाइटा। स्पर्मेटोफाइटा मतलब स्पर्मा का मतलब होता है सीड, फाइटॉन मतलब कि प्लांट। इसको हम लोग सीडेड प्लांट्स भी तो कहते हैं, क्योंकि स्पर्मेटोफाइटा है, ये सीडेड प्लांट्स है, तो फ्लावर भी बनते हैं और इसमें बीज भी बनते हैं। तो ये क्या होते हैं? ये होते हैं फेनेरोगैम्स, जिसके अंदर क्या-क्या होता है? फ्लावर भी बनते हैं और सीड भी बनते हैं। चलो अब तो बात होगी इसके सब किंगडम्स की। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे कि भाई ये तो है cryptogamae और ये है Phanerogamae. अब इनके अंदर भी तो कुछ डिवीजन होगा ना। जो cryptogamae है ना इसकी तीन डिवीजन्स होती हैं। cryptogamae की तीन डिवीजन कौन-कौन सी? एक तो है Thallophyta, एक है Bryophyta और एक है Pteridophyta, ठीक है। तो इसकी कितनी डिवीजन्स हुई? तीन डिवीजन, वो भी किसकी हुई है? cryptogamae की, ठीक है। cryptogamae की पहली डिवीजन है Thallophyta. अब हम उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। cryptogamae की जो पहली डिवीजन है जिसको हम लोग कहते हैं Thallophyta.
Thallophyta का मतलब क्या होता है? Thallophyta मतलब कि जिनका यंग शूट है, इसकी जो प्लांट बॉडी होती है ना Thallophyta की, ना ही तो वो एक ट्रू रूट में, अ ट्रू स्टेम में और ट्रू लीव्स में डिफाइंड नहीं होती है। ये बातें आपने जान लेनी है। इनफैक्ट जो Thallophyta होते हैं ये होते हैं non vascular plant. Non vascular समझते हैं ना आप, जिसमें कि ना ही तो जाइलम होता है ना ही फ्लोएम होता है। इसका मतलब ये है कि ना ही जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं ना Thallophyta में, वो भी यूनिसेलुलर होते हैं और नॉन जैकेटेड होते हैं। एक बात और नोट कर लेना Thallophyta के बारे में कि इसमें एम्ब्रियो का फॉर्मेशन नहीं होता है। वन सेकेंड, एम्ब्रियो का फॉर्मेशन Thallophyta के अंदर नहीं होता है, ये बातें भी आपको नोट कर लेनी है। अगेन Thallophyta की दो क्लासेस बताई गई हैं हमको, एक तो है एल्गी और एक है फंजाई। ये जो एल्गी है ना, एल्गी हम सभी लोग जानते हैं क्लोरोफाइलस प्लांट्स हैं, ऑटोट्रॉफिक होते हैं, सभी आप लोग जानते हो क्लोरोफाइट, अ, एल्गी के एग्जांपल्स मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी बताओ। एक तो होता है क्लेमाइडोमोनास, एक होता है यूलोथ्रिक्स, एक होता है स्पाइरोगायरा, नॉस्टॉक, बहुत सारे हैं, मतलब एक्टोकार्पस है, बेट्रिकोस्पर्मम है, बहुत सारे हैं, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्लास कौन सी थी? नेक्स्ट थी Bryophyta. Bryophyta डिवीजन था सेकंड। cryptogamae के तीन डिवीजन है, एक तो है Thallophyta, एक है Bryophyta, एक है Pteridophyta. Thallophyta हमने पढ़ लिया, अब हम पढ़ने वाले हैं Bryophyta के बारे में। Bryophyta की कितनी क्लासेस हैं? Bryophyta की दो क्लास हैं, एक तो है हिपेटिसी और एक होता है मस्की। हिपेटिसी क्या है? दो क्लासेस हैं Bryophyta की, ठीक है। Bryophyta मतलब कि <clears throat> Bryophyta की एक बार बात कर लेते हैं, मतलब कि जो कि नॉन वैस्कुलर प्लांट्स हैं, लैंड प्लांट होते हैं, मतलब कि जो ग्रो होते हैं बिल्कुल एकदम नमी वाले क्षेत्र में उगते हैं ये, इनको एम्फीबियंस कहा जाता है plantkingdom की। एम्फीबियंस क्यों कहा जाता है? इसको कहा जाता है amphibians of plant kingdom, because इनको किसकी ज़रूरत होती है? फर्टिलाइजेशन के लिए पानी की ज़रूरत होती है, बाकी ये लैंड पर ग्रो करते हैं, ज़मीन पर रह सकते हैं, लेकिन जब फर्टिलाइजेशन की बात आती है तो इनको पानी भी चाहिए ही चाहिए, इसलिए इनको कहा जाता है एम्फीबियंस, यानी कि दोनों जगह पर जो रह सकते हैं, पानी में भी और ज़मीन पर भी, ठीक है। इसकी दो क्लासेस हैं, एक तो है हिपेटिसी और एक होती है मस्की। हिपेटिसी का मतलब क्या होता है? हिपेटिसी जो होती है इसके मेंबर्स को कहते हैं हम लिवर वर्ड्स। लिवर वर्ड्स क्यों कहा जाता है भाई? लिवर वर्ड्स कहा जाता है क्योंकि इनकी जो प्लांट बॉडी होती है, जो हिपेटिसी के अंदर जितने प्लांट्स आते हैं उनकी प्लांट बॉडी जो होगी उनकी शेप होती है बिल्कुल लीवर के जैसी, इसलिए इसको कहा जाता है लिवर वर्ट और इसलिए इसका नाम पड़ा इस क्लास का हिपेटिसी। इसके एग्जाम्पल्स हैं जैसे कि रिक्सिया है, मर्केंशिया है, ये इसके एग्जाम्पल्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करते हैं सेकेंड क्लास कौन सी है Bryophyta की, वो होती है मस्की। मस्काई कह देते हैं, मस्की कह देते हैं, जो भी प्रोनाउंसिएट आप करते हो। बेसिकली इसके हम कहते हैं मॉसेस, because इसकी जो प्लांट बॉडी होती है वो होती है फॉलियोज। और इसके एग्जांपल्स क्या क्या हैं? फ्यूनेरिया हुआ, स्फेगनम हुआ, फ्यूनेरिया की स्पेलिंग गलत है, आर आई ए होता है, ठीक है। तो ये हो गए Bryophyta की बात हमने कर ली, Thallophyta की बात कर ली। cryptogamae की थर्ड डिवीजन होती है Pteridophyta, जिसके अंदर कितनी क्लास आती हैं? <clears throat> जिसके अंदर Pteridophyta का मतलब होता है फेदर लाइक लीव्स, या फिर जो फर्स्ट वेस्कुलर प्लांट्स हैं, ये पहले वेस्कुलर प्लांट का अगर आपसे नाम पूछा जाए तो पहले वेस्कुलर प्लांट कौन थे? Pteridophyta ही थे, जो कि cryptogamae के अंदर आते हैं। सबसे लास्ट वाली डिवीजन होती है ये cryptogamae की। तो Pteridophyta सबसे पहले वेस्कुलर प्लांट्स कहे जाते हैं, इनको वेस्कुलर क्रिप्टोगैम्स भी कहा जाता है। इनफैक्ट इनको, अ, Pteridophyta को स्नैक्स ऑफ plantkingdom भी कहा जाता है, ये बातें आप नोट कर लेना। Bryophyta क्या कहा था? एम्फीबियंस ऑफ plantkingdom, और Pteridophyta को स्नैक्स ऑफ plantkingdom, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, इसकी भी तीन क्लासेस होती हैं। <clears throat> एक तो होती है इक्वेसिटिनी, जिसके अंदर इक्वेसिटम भी आता है। नेक्स्ट क्लास होती है लाइकोपोडिनी, जिसके अंदर लाइकोपोडियम आता है, सिलेजिनेला आता है। थर्ड क्लास होती है फिलेसिनी। फिलेसिनी मतलब कि जिसके अंदर फर्न्स आते हैं, बेसिकली जैसे ड्रायोप्टेरिस हो गया, टेरिस हो गया, एडिएंटम हो गया। फिलिसिनी के अंदर क्या आते हैं? फर्न्स आते हैं, ये बातें आप नोट कर लेना, फर्न्स आते हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट, अब ये तो हो गई cryptogamae की बात। अब हम बात कर रहे थे, अ, फेनेरोगैम्स की, जिसके अंदर फ्लावरिंग सीडेड प्लांट होते हैं, जिसकी दो डिवीजन्स हैं। एक तो होते हैं Gymnospermae और एक होते हैं Angiospermae, ठीक है। Gymnospermae का मतलब क्या होता है? Gymnospermae इसके अंदर आते हैं नेक्ड सीडेड प्लांट, मतलब कि इस ग्रुप में जो ओव्यूल्स हैं या फिर जो सीड हैं वो बंद नहीं रहते ओवरी के अंदर, ठीक है। मतलब कि इसमें जो फ्रूट का फॉर्मेशन है वो भी नहीं होता है। Gymnospermae में ना ही तो ओवरी के अंदर सीड नहीं बंद होते हैं, फ्रूट का फॉर्मेशन भी इनमें नहीं होता है। इसके एग्जाम्पल्स हैं जैसे कि साइकस इसके अंदर आता है, पाइनस इसके अंदर आता है, इफेड्रा इसके अंदर आता है। तो ये किसके अंदर आते हैं सभी? Gymnospermae के अंदर। Gymnospermae किसकी डिवीजन है, किसका सब डिवीजन है ये? ये है फेनेरोगैम्स का, जिसके अंदर फल भी, फूल भी बनते हैं और बीज भी बनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट आता है आपका, अ, Angiospermae, मतलब फल नहीं बनते, फूल और सीड बनते हैं। Angiospermae के मतलब है कवर्ड सीडेड प्लांट। Angiospermae का मतलब क्या होता है? कवर्ड सीडेड प्लांट, मतलब कि इसमें जो सीड्स हैं वो बंद रहते हैं ओवरी के अंदर या फिर फ्रूट वॉल के अंदर बंद होते हैं, और सीड्स भी कहाँ प्रेजेंट होते हैं? इसमें फ्रूट के अंदर ही प्रेजेंट होते हैं सीड। तो ये होते हैं Angiospermae, जिसकी दो डिवीजन्स हैं, एक तो है इसकी मोनोकॉटिलिडीनी और एक है डाइकॉटिलिडीनी। कॉटिलिडीनी के बेस पर ही इनको डिवाइड किया गया है दो क्लासेस में, जिसमें सिंगल कॉटिलिडीन होगी, यानी कि जो एक कॉटिलिडीन जिनमें प्रेजेंट होगा उसको कहेंगे मोनोकॉटिलिडीनी, जिसमें दो कॉटिलिडीन होंगे उसको कहेंगे डाइकॉटिलिडीनी। मोनोकॉटिलिडीन के एग्जांपल जैसे कि राइस है, जैसे कि वीट है, या फिर मेज, मक्का भी इसके एग्जाम्पल्स हैं। डाइकॉटिलिडीन के एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं? जैसे कि चना हो गया, ग्राम जिसको कहते हैं, पी हो गया, <clears throat> या फिर मैंगो इसके एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। तो पूरा क्लासिफिकेशन का जो समरी है वो मैंने आपको दे दिया है। प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो पर बात करेंगे, नई वीडियो पर बात करेंगे। तब तक के लिए वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। सब्सक्राइब करने में कंजूसी मत किया करो, बहुत ही ऑथेंटिक सेशंस आपको प्रोवाइड कराती हूँ मैं, वो भी एग्जाम ओरिएंटेड। तो कीप सपोर्टिंग, बाय।